हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम आपके merit scholarship यानी कि मेधावी छात्रवृत्ति परीक्षा के लिए प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे। तो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले यहाँ पर आपको रोल नंबर लिखना है। तो रोल नंबर जो है आपकी टीचर आपको प्रोवाइड कराएंगी, तो उनसे पूछकर लिखना है। तो यहाँ पर आप लिखेंगे अंकों में और यहाँ पर आप वर्ड्स में लिखेंगे। यहाँ पर है सेंटर कोड, तो सेंटर कोड आपकी टीचर बताएंगी, तो उनसे पूछकर यहाँ पर सेंटर कोड लिखना है। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि जो पैटर्न होगा पेपर का वो किस तरीके से होगा, इसे कितने पार्ट में दिया जाएगा। तो यहाँ पर जो है सबसे फर्स्ट पार्ट जो होगा वो जनरल अवेयरनेस यानी कि जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर्स का होगा, जिसमें से आपसे टेन क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो कि ट्वेंटी मार्क्स के होंगे। उसके बाद सेकंड जो भाग होगा उसमें रीजनिंग एबिलिटी के क्वेश्चन पूछे जाएंगे टेन जो कि ट्वेंटी मार्क्स के होंगे। उसके बाद आपसे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी कि मात्रात्मक योग्यता से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि ट्वेंटी मार्क्स के होंगे। नेक्स्ट होगा आपका लैंग्वेज यानी कि लैंग्वेज हिंदी या उर्दू, जिसकी हिंदी है वो हिंदी के क्वेश्चन करेंगे और जिसकी उर्दू है वो उर्दू के करेंगे। तो इसमें से आपसे फाइव क्वेश्चन पूछे जाएंगे टेन मार्क्स के। उसके बाद सेकंड लैंग्वेज में इंग्लिश जो सभी के लिए है उसमें से फाइव क्वेश्चन पूछे जाएंगे टेन मार्क्स के। अब लास्ट पार्ट आता है आपकी टेक्स्ट बुक से। तो टेक्स्ट बुक से क्वेश्चन आएंगे E V S, S S T, Hindi और इंग्लिश के ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे जो कि फोर्टी मार्क्स के होंगे। तो आप बहुत ध्यान से पेपर करेंगे, सारे क्वेश्चन जो है वो कंपलसरी हैं, आपको सारे क्वेश्चंस करने हैं। अब यहाँ पर देखेंगे पार्ट वन जनरल अवेयरनेस यानी कि सामान्य जागरूकता के क्वेश्चंस हैं। Question one is what are the full form of email and ATM. Email और एटीएम की फुल फॉर्म क्या है? ऑप्शंस हैं early mail and automatic teller machine या फिर electronic mail and any time machine, electronic mail and automated teller machine या फिर electronic mail and any time machine. तो आंसर होगा option number C, electronic mail and automated teller machine. तो आपको जो है आंसर जो सही है केवल एक ही ब्रैकेट में लगाना है और उसके अंदर लगाना है, बाहर नहीं लगाना है। यहाँ पर कोई भी आपको रफ कार्य नहीं करना है, it means आपको कोई भी क्वेश्चन यहाँ पर आसपास सॉल्व नहीं करना है। नीचे स्पेस दिया गया है वहां पर आप अपने क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट है which monument is depicted on 500 rupees note. 500 के नोट पर कौन सा स्मारक बना है? तो यहाँ पर ऑप्शन है रेड फोर्ट, सांची स्तूप, कुतुब मीनार या फिर हम्पी। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, यानी कि 500 रुपीज के नोट पर है रेड फोर्ट का चित्र, यानी कि लाल किले का। अब यहाँ पर क्वेश्चन है which of the following is not an example of a good citizen. इनमें से कौन सा एक अच्छे नागरिक का उदाहरण नहीं है? तो यहाँ पर जो है ऑप्शन है concern only about personal interest, केवल अपने बारे में सोचना, अपने लाभ के बारे में सोचना, हेल्पिंग अदर्स, दूसरों की मदद करना, कीपिंग द सराउंडिंग क्लीन, अपने आसपास सफाई रखना, following rules and regulations of a civilised society, एक सिविलाइज्ड सोसाइटी के नियमों और विनियमों का पालन करना। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ये जो है एक अच्छे नागरिक का उदाहरण नहीं है। अब यहाँ पर क्वेश्चन है identify the name of this dance form. यहाँ पर चित्र में जो डांस फॉर्म दी गई है आपको इसे आइडेंटिफाई करना है। तो यहाँ पर ऑप्शन है कथकली, छाऊ, भांगड़ा, कथक। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ख, यानी कि ये जो है छाऊ एक डांस फॉर्म है जिसका यहाँ पर ये चित्र है। अब यहाँ पर नेक्स्ट है the intensity of an earthquake is measured by which instrument. भूकंप की जो इंटेंसिटी है, तीव्रता है, किस यंत्र से मेजर की जाती है? तो यहाँ पर ऑप्शन है सीस्मोग्राफ, क्रेस्कोग्राफ, पॉलीग्राफ या फिर टेलीग्राफ। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि इसे हम किसमें मेजर करते हैं? सीस्मोग्राफ से। Now question is identify this Indian Paralympic winner. ये जो है पैरालंपिक की विनर हैं, तो आपको बताना है इनका क्या नाम है। तो यहाँ पर जो है ऑप्शन है स्नेहा मलिक, दीपा मलिक, गीता मलिक या फिर सुनीता मलिक। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। कौन है ये? ये दीपा मलिक हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन है name of the following asana is. ये जो है आसन कौन सा है आपको आइडेंटिफाई करके बताना है। तो ऑप्शन है यहाँ पर मकर आसन, धनुरासन, पर्वतासन, गरुड़ासन। तो यहाँ पर आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ये है गरुड़ासन। अब यहाँ पर नेक्स्ट है when is national sport day celebrated. राष्ट्रीय खेल दिवस कब सेलिब्रेट होता है? तो ऑप्शन दिए गए हैं 29 ऑफ अगस्त, 14 मार्च, 5 जून, 31 अक्टूबर। तो आंसर होगा करेक्ट ऑप्शन नंबर ए, इसे 29 अगस्त को सेलिब्रेट किया जाता है। Next is year 2023 is being celebrated as international year of by UN. वर्ष 2023 को यूएन द्वारा इंटरनेशनल ईयर के रूप में मनाया जा रहा है, यानी कि किसके रूप में? राइस, मिलेट्स, मेज या फिर ग्राम। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मिलेट्स के लिए। अब यहाँ पर क्वेश्चन है which of the following is harmful for the environment. इनमें से पर्यावरण यानी कि हमारे एनवायरनमेंट के लिए क्या हार्मफुल है? तो ऑप्शन है यहाँ पर पेपर, प्लास्टिक, वुड, क्लॉथ। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि plastic. Now part B, numeric aptitude यानी कि तार्किक योग्यता। अब यहाँ पर फर्स्ट है A B C D E and F are sitting in a row, E and F are in the centre. E और एफ जो है कहाँ बैठे हैं? एक रो में सभी बैठे हैं। ई और एफ जो है वो कहाँ बैठे हैं? बीच में, यानी कि सेंटर में। A and B are at the ends. A और बी जो है वो एंड्स में है, तो ए यहाँ पर मान लेंगे और बी यहाँ पर, यानी कि दोनों तरफ एंड में बैठे हैं। C is sitting to the left of A, A के लेफ्ट में सी बैठा है, तो यहाँ पर ए का लेफ्ट यानी कि हमने ये गलत कर दिए हैं यहाँ पर, तो ए यहाँ होगा और बी यहाँ।
तो ए के लेफ्ट में क्या है? ए के लेफ्ट में है C. Who is to the right of B? तो बी के राइट में कौन सा होगा? तो बी के राइट में होगा डी। तो यहाँ पर आंसर कौन सा होगा? तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि डी होगा बी के राइट में। अब यहाँ पर नेक्स्ट है complete the series given below. यहाँ पर नीचे सीरीज दी गई है, इसे आपको कंप्लीट करना है। तो यहाँ पर देखेंगे ए बी, तो यहाँ पर सी लेफ्ट है, उसके बाद है डी, उसके बाद ई एफ, यहाँ पर जी लेफ्ट है, उसके बाद एच है, आई जे एल, तो यहाँ पर के लेफ्ट किया है, एम एन पी, यहाँ पर ओ है लेफ्ट, यानी कि यहाँ पर एक एक को लेफ्ट किया है। उसके बाद क्यू आर, तो यहाँ पर जो है इधर देखेंगे तो यहाँ पर टी आना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर टी है, एक छोड़कर एक लेटर छोड़ा जाएगा तो आर के बीच में क्या छोड़ेंगे, एस, और यहाँ पर होना चाहिए टी। तो आप जो है यहाँ पर करेक्शन कर लेंगे। तो नेक्स्ट बताना है कि नेक्स्ट क्या होगा। तो टी के बाद क्या आएगा, यू वी, उसके बाद वन लेटर यहाँ पर लेफ्ट करेंगे तो कौन सा लेफ्ट हो जाएगा, डब्ल्यू, और यहाँ पर क्या आना चाहिए, एक्स। तो आंसर क्या होगा, यू वी एक्स. तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अब यहाँ पर नेक्स्ट है find the odd picture out of these. इनमें से आपको जो ओड पिक्चर है अलग है वो बतानी है। तो फर्स्ट में देखेंगे थ्री सर्कल है, वन फील्ड है, उसके बाद यहाँ ट्राइंगल में थ्री है, वन फील्ड है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर इसके अंदर तीन है लेकिन टू फील्ड है, और यहाँ पर भी थ्री है, यहाँ पर वन फील्ड है, टू बिल्कुल खाली है। तो यहाँ पर ओड कौन सा है, जो तीसरी फिगर है ये ओड है, यानी कि अलग है। तो आंसर क्या होगा, आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अब यहाँ पर नेक्स्ट है in a certain code language car is called scooter. एक निश्चित कोड लैंग्वेज में कार को स्कूटर कहा जाता है, और scooter is called bus, scooter को बस कहा जाता है, and bus is called train, और बस को ट्रेन कहा जाता है। Then how did you visit Amrit Udyan with your class, तब आप अपने कक्षा के साथ अमृत उद्यान कैसे गए? तो यहाँ पर ऑप्शन है कार, बस, ट्रेन या फिर स्कूटर। तो किससे गए? तो हम पिकनिक पर या घूमने के लिए अमृत उद्यान जो है किससे जाएंगे, बस से। तो बस को क्या कहा गया है, ट्रेन। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ट्रेन से। अब यहाँ क्वेश्चन है choose the correct option to complete the figure. यहाँ पर आपको फिगर को कंप्लीट करने के लिए सही ऑप्शन को चूज करना है। तो यहाँ पर देख लेंगे ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, तो ये गलत है, उसके बाद ये भी गलत है, ये बिल्कुल गलत है, ऐसा कोई यहाँ पर पैटर्न नहीं है। तो यहाँ पर आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एक ऊपर की तरफ और एक नीचे की तरफ होगा, यानी कि इस तरीके से होगी ये, यहाँ पर जो इमेज कंप्लीट होगी इस तरीके से। अब यहाँ पर क्वेश्चन है if beating retreat is celebrated on the fourth day from Republic Day. यदि बीटिंग रिट्रीट को रिपब्लिक डे से चौथे दिन मनाया जाता है, यानी कि थर्सडे को, on which day was it celebrated in 2023? तो ये जो है 2023 में किस दिन मनाया गया? तो यहाँ पर रिपब्लिक डे जो है वो कब है, गुरुवार को है, यानी कि थर्सडे को है। तो नेक्स्ट डे कौन सा होगा, फ्राइडे, उसके बाद सैटरडे और उसके बाद संडे। तो यहाँ पर चौथा दिन कौन सा है, संडे है। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए।
अब यहाँ पर क्वेश्चन है how many times must a rope be cut to cut it into ten pieces. एक रस्सी के दस टुकड़े करने के लिए उसे कितनी बार काटना पड़ेगा? तो यहाँ पर ऑप्शन है एट, टेन, नाइन, फाइव। तो यहाँ पर आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उसे नाइन टाइम हमें काटना पड़ेगा, क्योंकि टेन टाइम हम नहीं काटेंगे, क्योंकि नाइन टाइम काटने पर उसका एक टुकड़ा लास्ट का जो होगा वो अपने आप अलग हो जाएगा, तो टेन हो जाएंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट है Ramesh is the only son of Riya's parents. Ramesh जो है रिया के माता पिता का अकेला बेटा है। How is Ramesh related to Riya? तो आपको बताना है कि कैसे रमेश रिया से संबंधित है। तो रमेश और रिया कौन है? तो रमेश जो है रिया का भाई है, तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अब यह क्वेश्चन है select a suitable figure from the four alternatives that would complete the figure matrix. नीचे जो है आपको जो सही फिगर है चारों अल्टरनेटिव में से सही को चूज करना है जो कि जो कि ऊपर दी गई फिगर को कंप्लीट करेगा। तो यहाँ पर देखेंगे वन यहाँ पर फिल है, उसके बाद क्या है यहाँ पर ये खाली है, उसके बाद यहाँ देखेंगे ये खाली है या भरा हुआ है, या भरा हुआ है या खाली है, उसके बाद यहाँ पर अंदर ये खाली है बाहर भरा हुआ है। तो यहाँ पर इस तरीके से भी देख सकते हैं और दूसरी तरीके से भी। तो दोनों जो है आमने सामने के खाली है, तो इधर क्या होना चाहिए, भरा होना चाहिए और ये यहाँ पर खाली होना चाहिए। तो यहाँ पर देखेंगे तो गलत है ये, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ये खाली है, ये भरा हुआ है और सही डायरेक्शन में है। अब यहाँ पर क्वेश्चन है find the number of triangles in given figure. यहाँ पर आपको इस दी गई फिगर में ट्रायंगल बताने हैं कितने हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन है टेन, सेवन, फोर्टीन, फिफ्टीन। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, कितने हैं, फिफ्टीन है। तो किस तरीके से देखेंगे, एक यहाँ पर क्या है, पहले हम इस तरीके से करेंगे one two three four five six. अब यहाँ देख लेंगे एक कंप्लीट हो गया सेवन, उसके बाद एट नाइन, नाइन हो गए। अब यहाँ पर इस तरीके से देखेंगे टेन इलेवन। अब हम दूसरी तरीके से देखेंगे और कितने हैं, ट्वेल्व थर्टीन। अब बच्चे यहाँ पर ध्यान से देखेंगे थर्टीन हो गए यहाँ तक। अब एक जो है इस तरीके से बनेगा, कितने हो गए फोर्टीन। उसके बाद एक जो है इस तरीके से हो जाएगा, कितने हो गए फिफ्टीन, और एक इस तरीके से। तो इसमें कितने ट्रायंगल्स हैं, इसमें सिक्सटीन ट्रायंगल्स हैं। तो आप जो है यहाँ पर करेक्शन कर लेंगे, फिफ्टीन की जगह आप सिक्सटीन कर लेंगे, तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अब यहाँ पर है पार्ट सी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, मात्रात्मक योग्यता। Question is sum of sixth multiple of six and seventh multiple of seven is. यहाँ पर जो है सिक्स के मल्टीपल का और सेवन के सेवन्थ में मल्टीपल का आपको सम बताना है। तो इसके लिए जो है आप जैसे इस तरीके से निकालेंगे multiple, six into one, six into two, six into three, six into four, six into five, six into six. तो सिक्स का हमें सिक्स मल्टीपल बताना है, तो six into six is thirty six, अब सेवन का कितना होगा, seven into seven is forty nine, तो थर्टी सिक्स और फोर्टी नाइन को प्लस करेंगे, नाइन और सिक्स कितने हो गए, fifteen, carry one, four and three seven और वन एट, तो आंसर कितना हुआ एट्टी फाइव। तो सम कितना होगा एट्टी फाइव, तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, if thirty mug of water can fill the bucket completely, यदि तीस मग पानी बाल्टी को पूरा भर सकता है और एक मग में कितना पानी आता है two hundred fifty M L. Find the capacity of the bucket, तो आपको जो है बाल्टी की कैपेसिटी का पता लगाना है। तो ऑप्शन है यहाँ पर five litre two hundred fifty M L, seven litre, seven litre five hundred M L या फिर seven litre five hundred M L. तो इसके लिए क्या करेंगे, टू हंड्रेड फिफ्टी एम एल आता है वन मग में, तो थर्टी मग, तो इसके लिए क्या करेंगे टू हंड्रेड फिफ्टी को मल्टीप्लाई कर देंगे थर्टी से, तो जीरो, उसके बाद three zero, three five jar fifteen, three to jar six and one seven, तो कितना हो गया answer seven litre five hundred M L. तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, which pair of number have common factor of seven, संख्याओं के किस युग्म का उभयनिष्ठ यानी कि कॉमन फैक्टर सेवन है। तो यहाँ पर जो है सेवन के टेबल में जो है कौन कौन से नंबर आते हैं, तो यहाँ देखेंगे सेवन में एट्टी नहीं आता। अब यहाँ पर देखेंगे सेवन में जो है नाइन्टी सिक्स नहीं आता, उसके बाद सेवन में जो है फिफ्टी फोर नहीं आता, सेवेंटी सेवन आता है। अब यहाँ देखेंगे सेवन से सेवन फाइव jar thirty five and seven into eleven jar seventy seven, तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अब ये क्वेश्चन है find the value of five plus five into five, तो ये जो है बोर्ड मास का क्वेश्चन है, तो आप जो है इसे इस तरीके से सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर ब्रैकेट ऑफ डिवीजन नहीं है, उसके बाद है मल्टीप्लाई, तो यहाँ पर जो है फाइव प्लस फाइव फाइव jar twenty five, अब ट्वेंटी फाइव को फाइव से प्लस कर लें कितने हो गए थर्टी, तो आंसर क्या हुआ ऑप्शन नंबर डी। तो बहुत ईजीली आप इन्हें कर सकते हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन है write the fraction for shaded portion of circle, तो यहाँ पर जो है फ्रैक्शन बतानी है इस शेडेड पोर्शन के लिए। तो यहाँ पर ऑप्शन है one upon eight, one upon four, two upon seven, three upon four. तो यहाँ देखेंगे कितने पार्ट हैं, one two three four five six seven eight, eight इसके पूरे पार्ट हैं। इसमें से शेडेड कितने हैं, तो शेडेड हैं इसमें सिक्स, तो कितना हुआ सिक्स अपॉन एट। अब हम इसे देखेंगे यहाँ पर सिक्स अपॉन एट नहीं, अब इसे और कर लेंगे, टू थ्री जार सिक्स, टू फोर जार एट, तो कितना हो गया थ्री अपॉन फोर जो है इसका शेडेड पोर्शन है। तो आंसर कौन सा होगा ऑप्शन नंबर डी।
अब यह क्वेश्चन है, there is a rectangular field whose breadth is 15 metre and length is 2 times of its breadth. इसकी ब्रेथ कितनी है? 15 मीटर है, और जिसकी लेंथ है वो इसकी डबल है, यानी कि 2 टाइम्स मोर है, तो कितनी हो गई? 30। Find the length of the wire required to fence the field. तो अब जो है ये खेत है, इसके चारों ओर बाड़ लगाने के लिए आवश्यक तार की लंबाई निकालनी है, यानी कि आपको इसका पैरामीटर बताना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, तो इसके लिए फॉर्मूला आपको पता है हम क्या यूज़ करते हैं, perimeter equal to 2 into length plus breadth. तो यहाँ पर जो है ब्रेथ कितनी है, 15 है, इसकी लेंथ कितनी है, 30 है। तो क्या करेंगे, 30 और 15 को प्लस कर देंगे, कितना हो गया, 45। अब 45 को 2 से मल्टीप्लाई करा देंगे, कितना हो गया, 90। तो आंसर कितना हुआ, 90 मीटर। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, look the picture and choose the correct option. यहाँ पर जो है इस पिक्चर को देखना है और सही ऑप्शन को चूज करना है। इसमें जो है कितने कॉर्नर हैं, कितनी एजेस हैं और कितने फेस हैं। तो सबसे पहले देखेंगे कॉर्नर कितने हैं, तो 1 2 3 4 और 4 ही इधर हो गए तो कितने हो गए, 8 कॉर्नर्स। उसके बाद यहाँ पर एजेस कितनी है, एजेस यानी कि किनारे कितने हैं, तो 1 2 3 4, 4 नीचे हो गए, 5 6 7 8, उसके बाद 9 10 11 12, तो 12 जो है इसमें एजेस हो गए। अब बताने हैं फेस कितने हैं, तो फेस यानी कि ऊपर की तरफ 1 2, उसके बाद फिर 3 और इधर की तरफ 4 5 और 6, और 6 इसके फेसेस होते हैं। तो आंसर होगा 8 कॉर्नर्स, 12 एजेस एंड 6 फेसेस। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अब यहाँ पर है answer the question 28 29 given below. Ajay has to buy some goods from the market whose price is as follow. Ajay को जो है मार्केट से कुछ सामान खरीदना है जिसके प्राइस जो है नीचे बताए गए हैं। बुक्स के रुपीज़ हैं 350, 1 set of copy 200 rupees, 1 pencil box 60 rupees, 1 packet of colours 80 rupees. Question is what is the cost of 7 pencil boxes. 1 pencil box की कितनी है, 60 रुपीज़ है, तो 60 को हम 7 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो गया, सेवन सिक्स जार फोर्टी टू, तो इसकी कॉस्ट होगी 420 रुपीज़। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अब यहाँ पर क्वेश्चन है what is the amount to be paid to buy 1 pencil box and 1 copy set. तो कॉपी सेट के कितने प्राइस हैं, 1 कॉपी सेट है 200 रुपीज़ का, पेंसिल बॉक्स के कितने प्राइस हैं? सिक्सटी। तो कितने हो गए? टू हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अब यह क्वेश्चन है which of these number is divisible by two and three. इनमें से कौन सा नंबर जो है वो टू और थ्री से डिविजिबल है, विभाज्य है, but not divisible by five. Can you find that number? लेकिन जो है वो फाइव से नहीं डिविजिबल है। तो यहाँ पर देखेंगे फाइव से जो है फोर्टी कट जाएगा, तो ये भी नहीं है। उसके बाद फाइव से फिफ्टी भी डिविजिबल है। उसके बाद यहाँ देखेंगे सेवेंटी, तो फाइव से जो है सेवेंटी भी डिविजिबल है, लेकिन थर्टी सिक्स नहीं है। थर्टी सिक्स जो है वो टू और थ्री से है, लेकिन फाइव से नहीं है, तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। तो बच्चों आज की इस वीडियो में हमने कितने क्वेश्चन सॉल्व किए? थर्टी क्वेश्चंस। तो बाकी जो क्वेश्चंस हैं उन्हें हम इस वीडियो के सेकंड पार्ट में सॉल्व करेंगे।
If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.